सारी है, डॉक्टर योगेंदर जी, यहां के टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाप के सभी स्वदैश्य है वा प्यारे बच्चियों, सबसे पहले तो मैं आप सब की तरफ से मुख्य आती ठीगा, बहुत दिल की गहराईयों से आप सब की तरफ से भी और अपनी तरफ से भी सवागत करता हूँ, अभी नम्मन करता हूँ, और समान प्रकट करता हूँ, ताजमें के साथ इनका जीवन प्रीच्चिय भी बताया है और जीवन प्रीच्चे से पहले भी आमने सावने मुलाकात आज है, परंतुइन का परती भी हम ने डॉक्टर साथ, डॉक्टर योगेंदर के माँ जम शे पहले ही दिखाई देता था, क्योंकि जो संसकार होते हैं वे माबाप से मिलते हैं, डॉक्टर अरिश्चंदर जी, क्योंकि ये सारा परिवार डॉक्टर है वाई, अरिश्चंदर जी, डॉक्टर है वाई, पिएजडी है, योगेंदर जी पिएजडी है, अपने बेटे है, ये वैजे डॉक्टर है वाई, और बेटी भी डोक्टर है सारा पड़े लखा परिवार है और पड़े लखे के साथ सुल जाओ भी मेहन्ती भी मैं तो आप सभी को मैं बहुत ही ऐसा पाग्य साली मानता हूँ इस सकूल के स्टाप को भी बच्चें को भी के वही ऐसे प्राचारी आपको मिले है और बच्चों को और भी भाग्य साली इसलिए मानता हूँ के वही सारे अर्याइडे में गूब के देख लिया तो इना बेटा रामशे सुनो बेटे आपका जो स्टाप है ना टीचर है लेक् प्रफेसर हैं इनका मुकावला कहीं नहीं है इल्टीलेंटिड होना यह हैं और हुआर्या डैलेन्ट अकि तैलmore नहीं आं यह बहुत बड़ी बात है तैल्यन के दो बहुत होते होंगे फरन्तु यह बाटते हैं आपके अंदर ऋखें रहते राप में डालते हैं वेगुन तो वही आज शिक्षक दिवास पर मैं सब ही को बच्चों को भी और हमारे द्यापक साथियों को भी बहुत बहुत पताहियां देता हूं आप हार पर कट करता हूं और वही भगवान से प्रार्थना करता हूं कि वही ऐस अउसर पर आप ऐसी शिक्षा ले एक कामियाब शिक्षक नागरीक देश का वाशी बने क्योंकि आज का दो दिन है डॉक्टर राधा किर्शन के जनब दिवास के उपलक्ष पर शिक्षक दवस के रूप में मनाया जाता है बलदीद सिंग ने बताया था कि वही क्या था डॉक्टर राधा किर्शन जी सेकेंड उननी सो बैशिट में राश्ट्रपती बने थे और उनके जो स्टुडेंट थे उन्होंने उनके जनम दिवास पर सेलिपरेट करने के लिए आए तो डाक साब ने यही काया था कि वही मेरा जनम दिन मेरे लिए नहीं क्यों एक शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाए शिक्षक ही एक ऐशी चीज है जो जीवन की इस दार से इस किनारे से वहां तक आदमी को पहुँचाते हैं जो पड़े महान आदमी बड़े हैं उनका विद्यार्थी जीवन अच्छा रहा है और उनके शिक्षक बहुत अच्छे रहे हैं एक अच्छा शिक्षक मिलना बहुत ही भाग्या है सो भाग्या की बात है और वह ही बेडा पार उतारता है जीस्तरें गुरू होते हैं वो अध्यात्मीकता में और ईजीवन जगत में जीवन पार करने में हमारी अध्यापक ही महतोपूर्ण भूमी का निवासते हैं और वह हमारे डॉक्टर राधा किर्शन जी ने 1962 से ही पांच सितंबर का जो दिन है वो शिक्षक दिवस के रूप में मनाने के लिए कादा उच के बाद में ये प्रमपरा चलिया रही है और डॉक्षा राष्ट्रपती के साथ साथ पहले बहुत एक अच्छे शिक्षक थे कॉ 1989 से लेकर 28 तक हिंदू विश्वी डाला के वे वीशी भी रहे हैं शिक्ष्या इसे जुड़े हुए भी हैं और शिक्ष्या एक ऐसी चीज है जो व्यक्ति को जीवन की इस नईया से पहर उतारते हैं इसलिए भई अच्छी शिक्षक रहन करो और शिक्षित दिवस पर एक अ आगे चलके अच्छे अच्छे कारिये करने हैं जन्यवाद जय ही